Good morning class first. Today we have start lesson number 18 animal homes and babies. Means animals के होम्स घर जिसमें वो रहते हैं एंड बेबीज उनके बच्चों को क्या बोलते हैं ये हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। सो, सबसे पहले match the following animals with their homes. इसमें ये जो हमें एनिमल्स दिए हुए हैं और इनके ये जो घर दिए होम्स दिए गए हैं हमें ये बताना है कि कौन से एनिमल का कौन सा होम है। तो फर्स्ट नंबर वन है हॉर्स। हॉर्स किसमें रहता है? हॉर्स रहता है स्टेबल में, तो इसमें हम नंबर वन लिख देंगे। Number two is dog. Dog किसमें रहता है? डॉग रहता है कैनल में, तो इसमें नंबर टू लिख देंगे। Number three is lion. Lion किसमें रहता है? डैन में, गुफा में रहता है ना, तो इसलिए इसमें नंबर थ्री लिख देंगे। नेक्स्ट है नंबर फोर पिग। पिग किसमें रहता है? पिग रहता है पेन में, तो इसमें नंबर फोर लिख देंगे। Next number five is rabbit. Rabbit किसमें रहता है? रैबिट रहता है ब्यूरो में, इसमें नंबर फाइव लिख देंगे। Next is number six ant. Ant किसमें रहती है? आंट हिल बनाती है ना छोटे छोटे से, तो ये आंट हिल में रहती है, इसमें नंबर सिक्स लिख देंगे। Next number seven mouse. Mouse कहाँ रहता है? ये तो आपको पता होगा, ये होल में रहता है, जो छेद होते हैं ना उसमें रहता है, तो इसमें नंबर सेवन लिख देंगे। नंबर एट बी। बी किसमें रहती है? हाइव में, छत्ते में रहती है, तो इसमें नंबर एट लिख देंगे। उसके बाद अब ये मैच the following copy में करने हैं। अब है एनिमल बेबीज़। एनिमल्स के जो बच्चे होते हैं उनको क्या बोलते हैं? इस चैप्टर में हमें उनके बच्चों को क्या बोलते हैं वो नाम लिखने हैं। Number one is cow. Cow के बेबी को बोलते हैं calf, C A L F calf. Number two horse. Horse के बेबी को बोलते हैं foal, F O A L foal. Number three cat. Cat के बेबी को बोलते हैं kitten, K I double T E N. Number four goat. Goat के बेबी को बोलते हैं kid, K I D kid. Number five lion. Lion के बेबी को बोलते हैं cub, C U B cub. Number six dog. Dog के बेबी को बोलते हैं puppy, P U double P Y. Number seven sheep. Sheep के बेबी को बोलते हैं lamb, L A M B lamb. Number eight deer. Deer के बेबी को बोलते हैं fawn, F A W N fawn.
Number nine kangaroo. Kangaroo के बेबी को बोलते हैं joey, J O E Y. ये एक्सरसाइज आप कॉपी में इस तरीके से करेंगे, उसके बाद पूरा चैप्टर लर्न करेंगे। ओके।